नामांकन दाखिल करने पहुंचे बिक्रमजीत सिंह मजीठिया। Amritsar East से सिद्धू के खिलाफ चुनावी मैदान में है मजीठिया। ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं। बिक्रमजीत सिंह मजीठिया नामांकन दाखिल करने पहुंचे हैं। Amritsar East से सिद्धू के खिलाफ चुनावी मैदान में है। बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं। punjab विधानसभा चुनावों की भी अगर बात करें तो यहां पर कुल मिलाकर सियासी माहौल काफी ज्यादा गर्म है, जहां पर आम आदमी पार्टी की ओर से बात की जा रही है कि आंतरिक सुरक्षा punjab को प्रदान की जाएगी। वहीं Congress की ओर से लगातार ये कहा जा रहा है कि punjab का विकास होगा, तो वहीं इसी रेस में कहीं ना कहीं बीजेपी और अकाली दल भी दिखाई दे रहे हैं। ये तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। बिक्रमजीत सिंह मजीठिया यहां नामांकन दाखिल करने पहुंचे हैं अपने समर्थकों के साथ। काफी संख्या में उनके समर्थक यहां पर मौजूद हैं। नामांकन दाखिल करने वो पहुंचे हैं। सिद्धू के खिलाफ मैदान में होंगे। दो हज़ार बाईस के रण का आगाज हो चुका है। तस्वीरें आपके सामने हैं। तो तस्वीरें भी आपको हम दिखा रहे हैं। नामांकन दाखिल करने पहुंचे हैं बिक्रमजीत सिंह मजीठिया। और साथ ही भी आपको जानकारी दे दें कि नामांकन दाखिल करने जहां पहुंचे अपने समर्थकों के साथ, काफी भीड़ यहां पर दिखाई दे रही है उनके समर्थकों की। नामांकन वो अपना दाखिल करेंगे और सिद्धू के खिलाफ मैदान में उतरेंगे विक्रम सिंह विक्रम सिंह बिक्रमजीत सिंह मजीठिया, माफ कीजिएगा। ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं। नामांकन दाखिल करने पहुंचे हैं बिक्रमजीत सिंह मजीठिया। ये तस्वीरें हम लगातार आपको दिखा रहे हैं punjab विधानसभा चुनावों को लेकर। इस समय फिलहाल सुगबुगाहट भी काफी ज्यादा तेज है। बात चाहे बीजेपी की करें, बात चाहे Congress की करें, बात चाहे आम आदमी पार्टी अकाली दल की करें, इस समय कांटे की टक्कर दिखाई दे रही है। कहीं मंच से एक दूसरे पर निशाना साधा जा रहा है तो कहीं प्रत्याशी भी एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए अपना नामांकन दाखिल करने भी पहुंच रहे हैं। Amritsar से ये सीधी लाइव तस्वीरें इस समय हम आपको दिखा रहे हैं। नामांकन दाखिल करने पहुंचे हैं बिक्रमजीत सिंह मजीठिया। तस्वीरों में आप देख सकते हैं नामांकन दाखिल करने वो पहुंचे हैं और समर्थकों की अच्छी खासी भीड़ इस समय उनके साथ यहां पर मौजूद है। मेरे सहयोगी गुलशन हमारे साथ इस समय जुड़ चुके हैं। punjab विधानसभा चुनावों पर लगातार नजर बनाए हुए हैं। गुलशन, देखिए punjab विधानसभा चुनावों को लेकर अगर बात की जाए तो कल राहुल गांधी पहुंचे थे और आज यहां पर अरविंद केजरीवाल पहुंचेंगे। कौन कौन से विधानसभा क्षेत्रों का दौरा उनका रहेगा, नामांकन का दौर भी देखा जा रहा है। कुल मिलाकर क्या कुछ फिलहाल सरगर्मियां इस समय चुनावी देखी जा रही हैं?
क्या कुछ फिलहाल सरगर्मियां इस समय चुनावी देखी जा रही है।
देखिए दीपशिखा, बिल्कुल अब जो है punjab चुनाव में स्टार प्रचारक भी लगातार चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। जहां एक तरफ Congress के बड़े नेता राहुल गांधी punjab में चुनाव प्रचार कर रहे हैं, तो वहीं आज से आम आदमी पार्टी के जो सुप्रीमो हैं अरविंद केजरीवाल, वो भी चुनावी दौरे में शामिल हो गए हैं। आ, आज बात करें तो Amritsar सीट पर वो यहां पर चुनावी दौरा करेंगे। इसके अलावा जालंधर में वो चुनावी दौरा करेंगे। इसके अलावा जो आसपास की विधानसभा है वहां पर वो पार्टी का प्रचार करेंगे। हालांकि कल जब वो देर शा, शाम जो है Amritsar के एयरपोर्ट पर जब वो पहुंचे थे तो वो मीडिया से भी रूबरू हुए थे और उन्होंने सबसे पहले राहुल गांधी पर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था कि राहुल गांधी जो है punjab के लोगों को शक्ल के दिख, उनकी शक्ल दिखाने के लायक नहीं है, क्योंकि पांच साल जो है Congress की सरकार रही है। जो Congress की सरकार ने पांच साल वादे किए थे वो एक भी पूरे नहीं हुए। चाहे घर घर नौकरी की बात की जाए, चाहे लोगों को रोजगार देने की बात की जाए, चाहे बुढ़ापा पेंशन बढ़ाने की बात की जाए, चाहे नशे को खत्म करने की बात की जाए, तो इस तरह के काफी जो है निशाने जो है अरविंद केजरीवाल ने Congress पर निशाना साधा है और साफ तौर से कहा है कि इस बार punjab की जनता ने आम आदमी पार्टी के साथ मन बना लिया है और उन्हीं को वोट देंगे। इसके अलावा जो Amritsar की पूर्वी सीट है वहां से Bikram Singh Majithia जो आप बात कर रहे थे अभी वो नामांकन भरने के लिए वो पहुंचे हुए हैं। इसके अलावा उस सीट पर कड़ा मुकाबला जो है यहाँ पर देखा जा रहा है, क्योंकि Congress से नवजोत सिंह सिद्धू उनके सामने है। इसके अलावा जो आम आदमी पार्टी से बात करें तो आम आदमी पार्टी से महिला उम्मीदवार जो है उनके सामने है। आम आदमी पार्टी की बात करें तो आम आदमी पार्टी से जीवन जोत जो है उनके सामने चुनाव लड़ रही है। तो साफ तौर से उन्होंने कहा है कि अरविंद केजरीवाल ने कि दोनों को punjab की जनता ने आजमा लिया है और दोनों ही जो है काफी धुरंधर जो है पारी खेलते हैं। हालांकि उन्होंने इस दौरान निशाना भी दोनों पर साधा है। आपको ये भी बता दें कि दीपशिखा जो साथ में अरविंद केजरीवाल ने जो Bikram Singh Majithia और साथ में नवजोत सिंह सिद्धू, उन दोनों को कहा है कि दोनों सिर्फ जो है उन्हें ही गालियां देते हैं, हालांकि काम खुद नहीं करते हैं और गालियां अरविंद केजरीवाल को मिलती हैं, आम आदमी पार्टी को मिलती हैं।
जी
तो इस बार punjab की जनता उनको इस बार सबक सिखाएगी और जो, जो आम आदमी पार्टी से महिला उम्मीदवार है जीवन जोत, उनको जो है यहाँ पर समर्थन देगी, उन्हें जिताएगी। हालांकि सभी सीटों पर इस समय चुनाव प्रचार जोरों शोरों पर चल रहा है, क्योंकि लगातार हमने पहले ही कहा कि दीपशिखा कि जिस तरीके से पहले हम देख रहे थे कि जो भी प्रत्याशी चुनावी मैदान में है वो यहाँ पर चुनाव प्रचार करते हुए दिखाई दे रहे थे, लेकिन अब स्टार प्रचारकों की जो सूची है वो लगातार अब चुनावी मैदान में कूद चुकी है। लगातार जो बड़े नेता हैं हर पार्टी के, अब जिस तरह से Congress पार्टी के बड़े नेता राहुल गांधी भी चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। कल आपने देखा कि एक ही मंच पर किस तरीके से चरणजीत सिंह चन्नी और नवजोत सिंह सिद्धू जो कि मुख्यमंत्री का दुखड़ा रोते हुए नजर आए। हालांकि अभी पार्टी बनी नहीं है, दो हज़ार बाईस में सत्तासीन नहीं हुई है, उसके बावजूद भी किस तरह से वो मुख्यमंत्री का रोना रो रहे हैं कि मुख्यमंत्री पद का जो चेहरा है वो पहले ही पार्टी घोषित करे, ताकि जो उन्होंने मैनिफेस्टो जो लागू किया है उसे किस तरीके से लागू करवाना चाहिए। हालांकि नवजोत सिंह सिद्धू ने ये साफ तौर से मंच के माध्यम से कल कह दिया था कि चरणजीत सिंह चन्नी के बस की बात नहीं है जो वो लागू करा सके। हालांकि चाहे वो माफिया हो, क्योंकि इस समय अगर हम बात करें punjab की तो इस समय punjab में माफिया जो राज जो है जिस तरीके से चल रहा है, चाहे वो रेत खनन की बात करें, चाहे वो नशे की बात करें या वो लैंड माफिया की बात करें, तो ये माफिया राज जब तक खत्म नहीं होगा तब तक कहीं ना कहीं punjab जो है सुरक्षित नहीं होगा। तो ये मुद्दा दो हज़ार बाईस का जो रण है विधानसभा चुनाव का, वो कहीं ना कहीं माफिया राज पर जो है चल रहा है और माफिया राज को खत्म करने की बात जो है यहाँ पर हर पार्टी कर रही है। हालांकि आम आदमी पार्टी ने इसको लेकर साफ कर दिया है कि आम आदमी पार्टी ने कहा है कि इसको लेकर के हम एक टीम गठित करेंगे, जो टीम होगी वो इंडिपेंडेंट होगी, सरकार के फेवर में भी नहीं होगी और पुलिस को फ्री हैंड दे दिया जाएगा ताकि इस माफिया राज को खत्म किया जा सके और नशे को खत्म किया जा सके।
जी
हालांकि यहाँ पर आम आदमी पार्टी के जो मुख्यमंत्री पद के चेहरे हैं भगवंत मान, वो बार बार अब स्टेज पर यही कहते हुए नजर आते हैं कि अब punjab के युवाओं को नशे से बचाना है।
जी जी
और बेरोजगारी की बात करें तो जिस तरह से punjab आज अन्य देशों की तरफ रुख कर रहा है, चाहे वो कनाडा की बात करें, यहाँ पर हर युवा जो है कनाडा की।
बिल्कुल बिल्कुल गुलशन, यानी कि कुल मिलाकर इस समय जो तमाम राजनीतिक दल हैं उनके बीच कांटे की टक्कर देखी जा रही है, लेकिन देखना ये होगा कि punjab की जनता आखिर भरोसा किस पर जताती है। बहुत बहुत शुक्रिया गुलशन तमाम जानकारी को दर्शकों तक पहुंचाने के लिए।